नमस्कार दोस्तों, हमारे Online Tuition Adda चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों chhoti ee ki matra, देखिए chhoti ee ki matra ये है दोस्तों, और ये है छोटी ई, यानी छोटी ई को इस तरीके से लिखा जाता है और इसका मात्रा ऐसे होता है। तो बहुत सारे दोस्तों को सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है लिखते समय, पढ़ तो लेते हैं, उनको लिखते समय काफ़ी दिक्कत होती है कि कैसे जाने कि छोटी ई कहाँ होगा, कैसे जाने कि बड़ी ई कहाँ होगा, किस तरीके से समझें। तो आज की इस class में एक एक चीज़ को बिल्कुल आसान तरीके से आपको मैं समझाने वाला हूँ, सिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी मेरा वीडियो अपलोड होगा सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा। तो आइए दोस्तों, बिना देरी किए हुए इस class में हम लोग बहुत सारे शब्दों पे, लगभग 500 के आसपास शब्दों को हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, जिसमें हम लोग लिखना भी सीखेंगे और पढ़ना भी सीखेंगे, और एक एक चीज़ को तोड़ तोड़ कर बिल्कुल आसान तरीके से। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे आप देखेंगे, ये जो छोटी ई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये जो छोटी ई है इसका मात्रा देखिए बिल्कुल अलग है, और बड़ी ई ये बगल में है इसके, इसका मात्रा आप देख सकते हैं ऐसे है, ठीक है। तो नाम इसका जब बड़ी ई है, इसको हम लोग दीर्घ ई भी बोलते हैं। बड़ी ई को क्या बोलते हैं? दीर्घ ई। और छोटी ई को बोलते हैं हम लोग ह्रस्व ई। क्या? ह्रस्व ई, इस तरीके से, ठीक है। ह्रस्व ई, दीर्घ ई। ह्रस्व मतलब छोटा। देखिए जब छोटा है तो इसका उच्चारण भी वैसे ही होगा, लिखते समय भी वैसे ही यूज किया जाएगा। कोई यदि इसको बोलता है तो उसी तरीके से बोल बोलेगा। बहुत सारे चीज मैं इस class में आपको बताने वाला हूँ, खूब ध्यान से यहाँ पे समझिए। देखिए दोस्तों ये जो ना है इसमें chhoti ee ki matra लगा है ये वाला, तो क्या हो गया? नी। क्या हो गया? नी। और श में आ की मात्रा लगा है तो शा। तो ये नी एक श-, अक्षर हो गया और एक प्लस है, ठीक है, और ये शा एक अक्षर हो गया, ये दोनों प्लस हुआ है, जुटा है, तो एक नया शब्द बना। क्या बना? निशा। शब्द क्या बना? निशा। तो ध्यान रखेंगे यहाँ पे न में क्या? chhoti ee ki matra, नी शा, ठीक है, निशा। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे व में छोटी ई की मात्रा वी और ध में छोटी की मात्रा धी, यानी व में छोटी की मात्रा वी और धी, ये दोनों जुटा है, तो एक यहाँ पे शब्द बनाया विधि, विधि। उच्चारण भी जो मैं कर रहा हूँ उस पर ध्यान दीजिए, विधि, ठीक है। आगे मैं बताऊंगा और भी चीज। चलिए यहाँ पे देखिए दोस्तों ऊपर ये देखिए, ये द में छोटी की मात्रा तो दी और ये ल जुट गया है तो क्या बना? दिल। क्या बना है दोस्तों? दिल, ठीक है।
त में छोटी की मात्रा तो ती, फिर थ में छोटी की मात्रा तो थी, ये दोनों मिलकर क्या बना? तिथि, जुटकर। तो देखिए इसको पढ़ने का चार तरीका है। हाँ दोस्तों, चार तरीका जो शायद आपको कहीं नहीं मिले, किसी के क्लास में नहीं मिले। मैं दोस्तों एक एक चीज को इस तरीका से समझाना चाहता हूँ कि आप बहुत सारे तरीका सीखे होंगे, कहीं ना कहीं देखे होंगे या बचपन से थोड़ा बहुत पढ़े होंगे। जो आपको अच्छा लगे, जैसे आपकी सहूलियत हो वैसे आप जल्दी सीख लीजिए, तो आपके लिए ये बहुत ही फायदेमंद होगा। चलिए, तो पहला तरीका क्या है? पहला तो जो हम अभी बताए हैं कि जोड़ जोड़ कर, तो सिंपल सी बात है कि जैसे न में छोटी की मात्रा देखें तो नी शा, निशा, इस तरीके से करके पढ़ सकते हैं। सी ख सिख, छ वी छवि, र वी रवि, दी ल दिल, शी व शिव। एक ये तरीका है, ठीक है। दूसरा तरीका दोस्तों, इसकी मात्रा डायरेक्ट बोलकर, जैसे न द में छोटी की मात्रा दी नदी, च में छोटी की मात्रा ची, व में छोटी की मात्रा वी, क्या हो गया? चिवी। क ल में छोटी की मात्रा ली कली, श न में छोटी की मात्रा नी शनि, म न में छोटी की मात्रा नी मणि, न में छोटी की मात्रा नी व नीव, फ में छोटी की मात्रा फी र फिर। तो एक तो छोटी ई बोल सकते हैं, छोटी ई को ही हम लोग हर्ष ई बोलते हैं, तो वैसे भी आप पढ़ सकते हैं। जैसे फ हर्ष ई फी र फिर, न हर्ष ई नी, श हर्ष ई शी निशी, स हर्ष ई शी र शिर। अब दोस्तों सवाल आता है, सर ये तो पढ़ने वाला बता रहे हैं, लिखते समय हम लोग कैसे सीखें, लिखते समय हम लोग कैसे ध्यान रखें कि इसमें छोटी ई की ही मात्रा होगा, बड़ी ई का नहीं होगा। इसके लिए दोस्तों यदि कोई भी आपको शब्द बोलता है लिखने के लिए, ध्यान से सुनना है। प्रो-, जो छोटी ई है उसका प्रोनाउंसिएशन कैसा होता है, छोटा होता है, कम समय के लिए होता है, जैसे सिर, छवि, रवि, दिल। अगर वही बड़ी की मात्रा रहता, बड़ी ई की मात्रा, जैसे ख में ऐसे बड़ी की मात्रा खीर, खीर, कैसे कोई बोले खीर, खीर, ठीक ना, पनीर, देख रहे हैं, तो वो बिल्कुल अलग है। मैं, अ, इसके बाद वाले क्लास में मैं उसको कराऊंगा बहुत अच्छे से, वहाँ पर भी क्लियर हो जाएगा। तो इसका एक और रूल है दोस्तों कि पहले शब्दों को पढ़ पढ़ कर प्रैक्टिस करना है। हाँ दोस्तों, पहले शब्दों को पढ़ कर प्रैक्टिस करना है, फिर साथ में लिखना सीखना है, तब जाकर आप अच्छे से सीख पाइएगा। तो चलिए दोस्तों, पहले कुछ शब्दों को हम लोग पढ़ते हैं, फिर बीच-बीच में इसको लिखना भी हम लोग सीखते हुए आगे बढ़ेंगे।
तो यहाँ तक हम लोग पढ़ दिए थे। एक तीन मैं आपको रूल बता दिया हूँ, चौथा रूल है डायरेक्ट पढ़ना, जैसे सिर, मिल, ऋतु, मिल, यानी, विधि, राशि। तो ये कब संभव है? जब तीनों में से किसी भी तरीका से आप प्रैक्टिस कर लेंगे तब डायरेक्ट पढ़िएगा, तो अच्छे से आप प्रोनाउंस कर पाइएगा, शुद्ध रूप से पढ़ पाइएगा। तो चलिए पहले हम लोग वही पहला वाला रूल अपनाते हैं, एक एक अक्षर को करके पढ़ते हैं, फिर उसी तरीके से हम लोग लिखना भी सीखेंगे। चलिए यहाँ से हम लोग पढ़ते हैं, जहाँ पढ़ दिए हैं उसको छोड़कर उसके आगे पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। चलिए जैसे राशि, राशि, वादी, वादी, आदि, आदि, दी स दिस, आ ली आली, मी टा मिटा, वा जी वाजी, पी न पिन, फी न फिन, वी श विष। अगर आपको कोई बोलता है लिखने के लिए तो लिखते समय क्या ध्यान देना, देखिए अब लिखना भी मैं बता रहा हूँ। जैसे मान लीजिए आपको कोई बोली, बोला लिखने के लिए शनि, तो देखिए शनि यानी न में छोटी की मात्रा, क्या न में छोटी की मात्रा शनि। आप प्रैक्टिस भी किए रहेंगे मेरे साथ में, बहुत सारा शब्द है, शायद कभी भी आप कुछ भी पढ़ने जाएंगे तो यही सब शब्द यदि छोटी की मात्रा की बात आए और छोटे छोटे शब्दों में तो यही सब आपको मिलने वाला है जो मैं लिखा हूँ। तो शनि आप ऊपर भी देखे हैं तो शनि ऐसे ही लिखाएगा। अगर रवि, छवि, कवि, नवी इस प्रकार का शब्द मिलता है तो छोटी ई की मात्रा ही होगा, ठीक है। जैसे रवि, ठीक है, कवि, छवि, नवी, नदी, ठीक ना, दधि, तो यही सब मात्रा मिलेगा दोस्तों इस टाइप के वर्ड में। चलिए आगे मैं और भी चीज़ बताऊंगा जिसके सहायता से आप पहचान कर पाइएगा कि कैसे हम लोग पहचानें कि छोटी की मात्रा ही लगेगा, किस तरीके से पढ़ें। दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पे रेगुलर इंग्लिश और Hindi का Hindi का वीडियो आपको मिल रहा है, वो भी आप जैसे चाह रहे हैं वैसे ही, तो सब्सक्राइब करना भी आपका फ़र्ज बनता है। देखिएगा दाएं साइड में आपको सब्सक्राइब लिखा हुआ एक बटन आएगा, ब्लैक कलर का ये होगा, उस पर दबा दीजिएगा, वो वाइट हो जाएगा, सब्सक्राइब हो जाएगा। और बगल में घंटी आएगा, घंटी पे दबाइएगा तो तीन ऑप्शन खुलेगा, ऑल इस तरीके से, एक और दो ऑप्शन नीचे खुलेगा, तो ऑल पे दबा के छोड़ दीजिएगा, हो गया आपका, सब्सक्राइब कर दीजिए। अब जब भी मेरा वीडियो अपलोड होगा आपके पास तुरंत पहुंच जाएगा। चलिए आगे हम लोग पढ़ते हैं। बी न बिन, ली या लिया, धी र धीर, We the with, की ट किट, चित्र चित्र, पीर पीर, विदा विदा, शिव शिव, रिब रिब, लीन लिन, मिश्रा मिश्रा, हिम हिम, पीटा पिटा, सीम सिम, किला किला, खिला खिला, टिक टिक, वीणा वीणा, हरि हरि, दिशा दिशा, मिला मिला, दिया दिया, दधि दधि, लिया लिया, सची सची, किया किया, बिला बिला, विटा विटा, माही माही। ठीक है, माही हो गया। इसके बाद देखिए हिला हिल, बनी बनी, शीला सिल, पीन पिन, जीना जिन, बीट बिट, चित्र चित्र। अब दोस्तों यदि लिखना हो, जैसे मान लीजिए लिखना हो आपको दिया, तो कैसे लिखेंगे? देखिए द में छोटी की मात्रा और या, पेन का कलर अलग ले लेते हैं। तो दिया, घिया, अगर घिया लिखना हो तो घी या घिया, अगर लिखना हो किया तो देखिए की या, ऐसे किया, लिया, देखिए ली या लिया। ठीक है, तो देखिए ये इस प्रकार के यदि शब्द आपको मिलता है, लिया, दिया, घिया, पिया, सिया, रिया, ठीक ना, तो ये या वाले जितने भी ऐसे मिलेंगे तो दोस्तों वो सभी शब्द में chhoti ee ki matra लगेगा। ये चीज़ दूसरा आप सीख लिए। पहला आप क्या सीखे हैं, रवि, कवि, छवि, नबी, हवि, इस प्रकार के यदि शब्द मिलता है उसमें chhoti ee ki matra लगेगा। दूसरा क्या सीखे कि इस तरीके का शब्द मिलता है, रिया, घिया, बिया, बिका, ठीक ना, दिशा, मिला, विना, किया, तो ये सब शब्द में भी chhoti ee ki matra लगेगा। चलिए आगे देखते हैं, फिर एक और रोल, रोल हम लोग आगे सीखेंगे और उस रूल को सीखने के बाद आपका क्लियर हो जाएगा कि कैसे आप जाने पहचाने किस तरीके से आप कर पाएंगे। दोस्तों मैं शुरुआत में जो बोलता हूँ लास्ट तक आपको मैं करके दिखाता हूँ और वो चीज़ मैं बताता भी हूँ, इसमें कहीं भी दो राय नहीं है। आप शुरुआत से मेरा वीडियो देखते होंगे तो आपको लगता होगा कि हाँ सर जो कहते हैं वो करते भी हैं। बहुत सारे ऐसे क्लासेस देखेंगे, शुरुआत में बहुत सारे चीज़ बक दिया जाता है, ये सिखाऊंगा वो सिखाऊंगा, और बीच में पता लगता है कुछ भी नहीं मिला, टाइम ऐसे ही वेस्ट चला गया, केवल कॉपी किया गया है, देखकर इधर उधर की बातें कर ली गई, बात खत्म हो गई। वैसे नहीं करना है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, यहाँ से हम लोग पढ़ते हैं। पेन का कलर अलग ले लेते हैं। चलिए तो ये पढ़ेंगे हम लोग दोस्तों, ही ल हिल, बनी बनी, शील शिल, सॉरी पी न पिन, जी न जिन, बिट बिट, चित्र चित्र, पिन पिन। कुछ कुछ शब्द दोस्तों रिपीट हो जाता है। शिक्षा शिक्षा, छिन छिन, अति अति, खिला खिला, जाति जाति, घिस घिस, टिंडा टिंडा, पिता पिता, खिल खिल, छीला छीला। इसके बाद देखिए छीला के बाद बीना बिना, जीती जीती, राती रती, गति गति, छाती छती, दिखा दिखा, गिर गिर, बीका बिका, सती सती, मणि मणि, तवी तवी, निजी निजी। अच्छा, आप देखे होंगे कुछ शब्द जैसे तिथि, क्या था? ती थी तिथि, दोनों में छोटी की मात्रा था। विधि, देखिए विधि विधि, दोनों में छोटी की मात्रा है। निजी, देखिए ये कलर आपको अच्छे से दिखता है। निजी तो देखिए नी जी निजी, ठीक है ना। विजी तो वी जी विजी, ठीक है। तो ये सब शब्द, इस प्रकार का शब्द भी आपको छोटी की मात्रा वाला ही मिलेगा, जिसमें दोनों में दिया गया है, जैसे तिथि, विधि, निधि, किधि। निधि भी देखिए वैसे ही होता है, नी धी निधि, ठीक है। तो ऐसे आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे अभी और शब्द है नीचे दोस्तों, देखिए इसको। तो यहाँ तक हम लोग पढ़ लिए। लिख लिख, टीका टीका, शिव शिव, पिन पिन, चित्र चित्र, गिब गिब, मिल मिल, सिया सिया, बिल बिल, हिल हिल, किट किट, फीज फीज। इसके बाद देखिए यहाँ पे देखिए कवि कवि, सीरा सीरा, दिला दिला, कीमा कीमा, मिला मिला, पीरा पीर, निधि निधि। देखिए यहाँ पे निधि मिल गया, चिपा चिप, हीना हीना, यदि यदि, आदि आदि, विन विन। तो दोस्तों अब थोड़ा सा यहाँ पे लिखने का हम लोग प्रयास करते हैं। जैसे मान लीजिए लिखना हो निधि या विधि, तो देखिए व में छोटी की मात्रा वी, ध में छोटी की मात्रा धी, विधि। अगर लिखना हो रिधि तो देखिए री, ध में छोटी की मात्रा धी, ऐसे रिधि। सीधी तो देखिए सी, अच्छा वो ऐसे लिखा जाता है, ठीक ना, सीधी, रिद्धि, सिद्धि, विधि, तिथि, तो ये सब ऐसे लिखेंगे, ठीक है। दोस्तों आप, आपको मैं बोल रहा हूँ पांच शब्द लिखने के लिए, आप लिखकर देखेंगे कि आपसे सही लिखा रहा है कि नहीं, कमेंट में करेंगे। पहला शब्द लिखेंगे रिया, रिया, क्या लिखेंगे? रिया। अब मिलाएंगे, देखिए रिया ऐसे लिखाएगा, रिया। दूसरा शब्द लिखेंगे रवि, रवि, रवि। तो रवि कैसे लिखाएगा? ऐसे तीन बार मैं बोलूँगा, तीन बार में आपको लिखना है। उसके बाद लिखेंगे आप सिरा, क्या लिखेंगे? सिरा, सिरा। देखिए सिरा ऐसे लिखाएगा, सिरा, सिरा, ठीक है। चौथा लिखेंगे दोस्तों, चौथा लिखेंगे यदि, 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 इस तरीके से। पांचवा लिखेंगे दोस्तों कवि, कवि, कवि। तो कवि ऐसे लिखा है। दोस्तों लिखाने वाला मैं पूरा क्लास कराया हूँ, लगभग चालीस से ऊपर वीडियो है। मैं लिखने वाला टोटल क्लासेज कराया हूँ, जो बोर्ड पर का वीडियो है। मैं बोर्ड पर एक एक चीज़ को, अ, मैं समझा समझा कर आपसे मैं समय दे देकर मैं लिखने के लिए बोला हूँ, फिर उसको लिख कर मैं मिलवाया हूँ, सब कुछ उसमें किया हूँ। तो दोस्तों उस क्लास को भी देखिए, Hindi वाला likhna kaise sikhe। यदि आपको वो क्लासेज नहीं मिल रहा है तो आप इस नंबर पे व्हाट्सअप करेंगे और बोलेंगे, केवल व्हाट्सअप करके हाय हेलो लिखने के बाद आपको लिख देना है लिखना, ठीक है ना, लिखने वाला वीडियो या लिखना या बोलकर भेज दीजिए, मैं आपके पास पूरा वीडियो शुरुआत से भेज दूंगा, जिसमें आप शुरुआत से देख देख कर लिखना भी आसानी से सीख पाएंगे। तो दोस्तों यह क्लास कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार हैं या पुराने हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज क्लास में एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद।